हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor C S Rathore, government girls college Janjgir से आज की क्लास में मैं समेबिलिटी Theory के बारे में डिस्कस करूंगा। तो समेबिलिटी Theory की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके बारे में हम पहले देखते हैं। समेबिलिटी Theory के लिए एक चीज़ और जानना हमको ज़रूरी है, वो है सीरीज़ कब कॉन्वर्जेंट होता है और कब डाइवर्जेंट होता है। तो इसके बारे में सबसे पहले कॉसी ने 1821 में बताया कि किस सीरीज़ को हम कॉन्वर्जेंट और किस सीरीज़ को डाइवर्जेंट की श्रेणी में रखते हैं। तो ऐसी सीरीज़ को हम कॉन्वर्जेंट बोलते हैं जिसका सम हम कॉसी मेथड से फाइंड कर सकते हैं। तो कॉसी मेथड से सम क्या है तरीका फाइंड करने का, कि कोई भी सीरीज़ दिया है उस सीरीज़ का हम क्या करेंगे, पार्शियल सम का सीक्वेंस निकालेंगे, यानी उसके कुछ टर्म्स के सम का सीक्वेंस निकालेंगे। सपोज ये एस एन है और इस अगर ये जो सीक्वेंस, जो पार्शियल सम का सीक्वेंस देख रहे हैं, अगर ये कॉन्वर्जेंट है तब हम बोलेंगे कि इस सीरीज भी कॉन्वर्जेंट है और इसका सम फाइंड कर सकते हैं। तो इसका सम क्या होगा, इस सीक्वेंस की जो लिमिट होगी, ये जो पार्शियल सम का सीक्वेंस बोल रहे हैं एस एन, इसकी जो लिमिट होगी एस, वही इस सीरीज का सम होगा। तो ये कॉसी ने बताया कि इस टाइप की सीरीज जो आ, जिसका सम हम कॉसी के मेथड से फाइंड कर सकते हैं, ये सब कॉन्वर्जेंट सीरीज है, और जिसका सम हम इस मेथड से फाइंड नहीं कर सकते वो सब डाइवर्जेंट सीरीज है। तो क्वेश्चन अब ये उठता है कि क्या जो जिसको कॉसी ने डाइवर्जेंट कहा, क्या उन सीरीज का हम सम फाइंड नहीं कर सकते हैं? तो उसका आंसर हम ये देंगे कि हाँ, उसका भी सम फाइंड कर सकते हैं। उसके लिए बहुत सारे मेथड्स हैं हमारे पास। उनमें एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे एक सीरीज है one minus one plus one minus one plus one and so on. ये सीरीज कॉसी मेथड से डाइवर्जेंट है, आप चेक करके देख सकते हैं, लेकिन फिर भी इसका सम फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड कर सकते हैं, इसके लिए हम सिंपल मेथड देखते हैं कि one upon one plus x का बाइनोमियल एक्सपांशन देखें तो one minus x plus x square minus x cube and so on. और अगर हम यहीं पर एक्स की वैल्यू वन पुट कर दें तो one upon two equals to one minus one plus one minus one plus one and so on. तो इस सीरीज का सम हम फाइंड कर दिए।
लेकिन कौसी के मेथड से इसका सम नहीं था पता, लेकिन फिर भी अब हम इसका सम फाइंड कर सकते हैं। तो ऐसी हम एक मेथड है नेम्ड मेथड, जिसको एबेल्स मेथड बोलते हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। तो एबेल्स मेथड क्या है? जैसे एक सीरीज दी गई है एन, इसका हमको सम फाइंड करना है और ये सब सपोज करते हैं कि डाइवर्जेंट सीरीज है। अब इसका हमको सम फाइंड करना है तो क्या करेंगे, इस सीरीज का एक एसोसिएटेड सीरीज या इसका एक ट्रांसफॉर्मेशन लेते हैं, ठीक है, इसका हम ट्रांसफॉर्मेशन लेते हैं, मतलब x to the power n इस सीरीज के टर्म्स के साथ और प्रोडक्ट में लिख देते हैं। तो एक नई सीरीज आ गई और इस सीरीज को हम पावर सीरीज भी बोल सकते हैं या फिर फंक्शंस की सीरीज है। तो ये क्या है, यहाँ पे जो x की वैल्यू है ज़ीरो टू वन है, तो ये जो आ, इस सीरीज का सम आएगा, ये जो हम एसोसिएटेड सीरीज लिए हैं, सीरीज ए एन की एसोसिएटेड सीरीज लिए हैं, इस सीरीज का सम सपोज टी एक्स है, तो ये भी एक फंक्शन होगा क्योंकि ये एक्स के फॉर्म में है सीरीज, तो जो इसका सम आएगा वो भी एक्स के फॉर्म में आएगा, मीन्स फंक्शन ऑफ एक्स आएगा। तो इस जो लिमिट है उसकी लेफ्ट हैंड लिमिट ले लें, x tends to one minus, और ये जो left hand limit suppose S आता है तो यही एस उस सीरीज ए एन का एबेल्स सम होता है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम इसको। सपोज ये सीरीज है minus one to the power n, जो लास्ट स्लाइड में हमने डिस्कस किया, उसी को हम एबेल्स मेथड से इसका सम निकालते हैं। तो ये सीरीज क्या है, n minus one to the power n sum from zero to infinity. तो इसकी एसोसिएटेड सीरीज निकालें। एबेल्स मेथड में क्या है, इसकी हम associated series x to the power n का मल्टीप्लाई कर देते हैं और इस सीरीज को एक्सपांडेड फॉर्म में लिख देते हैं। अब इस सीरीज का सम फाइंड करें, ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है और common ratio less than one है, तो इसका सम क्या आएगा, वन अपॉन, ये फार्मूला अप्लाई कर देंगे, sum of infinite terms a upon one minus r. A मतलब फर्स्ट टर्म वन है, रेशियो है माइनस एक्स, तो one upon one plus x. अब इसका जो एसोसिएटेड सीरीज का सम आता है उसको हम किससे डिनोट करते हैं, टी एक्स से। तो यहाँ पे हमने डिनोट कर दिया एफ एक्स। तो वो जो टी एक्स है उसकी लिमिट निकालते हैं, मतलब इसकी एफ एक्स की लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं। Limit x tends to one minus f of x, x की value one minus h put कर देंगे, then h tends to zero, और एच की वैल्यू ज़ीरो रखने से यहाँ पे वन बाई टू आ जाएगा। तो इस फ़ंक्शन का जो इसका सम फ़ंक्शन था, इस सीरीज़ का सम फ़ंक्शन था, उसकी left hand limit one by two आ गई। और इसी लेफ़्ट हैंड लिमिट को हम इस सीरीज़ का एबेल्स सम बोलते हैं। तो इस प्रकार हम ऐसे सीरीज़ जिसको कॉसी मेथड से जिसका सम फाइंड नहीं कर सकते, उस सीरीज़ का सम भी हम इस मेथड से फाइंड कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मेथड हैं जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही है। Thank you.